कि सुना तनिक तोहरे नाम से बड़का बड़का कांड होला। आप सबका भाई बोलता है वहाँ पे कि असहिना लइकिन के डिमांड होला, जिला आरा के लइका ब्रांड होला। असहिना लइकिन के डिमांड होला, जिला आरा के लइका ब्रांड होला।
भैया इस गाने को बहुत सारे सिंगर उठा करके गाए हैं, जैसे khesari lal जी भी गाए हैं, टुनटुन यादव जी भी गाए हैं, लेकिन आपको ऐसा नहीं लगा कि यार मेरा गाना उठा करके गा रहे हैं तो उनके ऊपर कुछ उनको बोलना चाहिए कि भाई हमारा गाना उठा करके तुम क्यों गा दिए, उनके ऊपर कुछ लीगल एक्शन लेना चाहिए था। जो अक्षरा सिंह जी पहले स्टेज पे ये कहती थी कि मैं आज अगर गा रही हूँ तो pawan singh जी के बदौलत गा रही हूँ, वो कह देती है न्यूज़ एटीन पे कि मैं ए, khesari lal के बाद तो कोई सिंगर है ही नहीं, तो उनका सरासर इशारा जो है पवन जी को इग्नोर करना ही था। भैया एक लाइव में khesari lal जी बोले थे कि आपके घर में भी तो दो सी-, ए, दो है आपके भाई, उनको भी सिंगर बनाइए।
हमसे अच्छा गाइएगा तो बताइए, और क्या बोलना है।
और ये
जिनको संगीत का मतलब नहीं पता वो वही बोल सकते हैं कि ये उनका गाना है चाहे दूसरे कोई का गाना है।
अभी पावर स्टार pawan singh जी का लॉलीपॉप आने वाला है, जो लॉलीपॉप वन आया था वो इंटरनेशनल सॉन्ग था, अभी उसका टू वर्जन आ रहा है। क्या लगता है ये, ये गाना कब तक हमारे ऑडियंस को देखने को मिलेगा?
अरे ओठवा तोहार जैसे भोर के किरनिया, तखिया में प्यार के समाइल बा दुनिया, समाइल बा दुनिया। कि बिंदिया बुझाला ऐसे जैसे चांद सजौले बाड़े, बिंदिया बुझाला ऐसे जैसे चांद सजौले बाड़े। भगवान बड़ी फुर्सत से तोहरा के बनौले बाड़े, भगवान बड़ी फुर्सत से आप सबके बनौले बाड़े।
हाय दोस्तों, मैं हूं गुडरा ट्रिपल सेवन और आप देख रहे हैं भोजपुरी फैंस क्लब और BFC News. दोस्तों आज हम लोग जिस स्टूडियो में बैठे हैं, इस स्टूडियो से ही भोजपुरी का सबसे बड़ा सॉन्ग जो एक ऐतिहासिक सॉन्ग है लेला पुदीना, वो यहीं रिकॉर्ड हुआ था। और आज हमारे साथ है गेस्ट के रूप में satish singh जी, जो भोजपुरी के बहुत अच्छे सिंगर हैं और इनका अभी एक गाना आया था जिला आरा के लड़का बरांड होला, और इस गाने को बहुत सारे सिंगर उठा करके गाए हैं। सर सबसे पहले आपका बहुत बहुत स्वागत है भोजपुरी फैंस क्लब और BFC News में। कैसे हैं आप?
आपके चैनल से मा-, चैनल के माध्यम से जो भी हमको देख रहे हैं सबको पैर छू के प्रणाम है।
अच्छा सतीश भैया, ये गाना आया था जिला आरा के लइका बरान ढोला, इस गाने को बहुत सारे सिंगर उठा करके गाए, क्या कहना चाहेंगे इस पे?
नहीं, अच्छा है, चलता है, सब भोजपुरी में चलता है।
लेकिन सतीश भैया ने इसके ऊपर कोई एक्शन नहीं लिया, कुछ नहीं बोले, आखिर क्यों?
हमको उतना वो विवाद विवाद में रहना अच्छा नहीं लगता है, अपना काम करने से ज़्यादा मतलब रहता है।
अच्छा, ये लेला पुदीना जो ऐतिहासिक सॉन्ग है वो यहीं से रिकॉर्ड हुआ था पावर स्टार पवन जी का।
जी जी जी।
अच्छा सतीश भैया Pawan Singh के भाई हैं तो उनके साथ मतलब बहुत कम ही नज़र आते हैं, कभी पोस्ट भी नहीं रहता है, कभी फोटो भी नहीं रहता है, आखिर क्यों?
हम्म, उतना मतलब भैया आते हैं तो थोड़ा सा भीड़ उड़ रहता है तो उतना फ़ोटो खिंचवाने का मौका नहीं मिलता है, चाहे हम उतना जाते नहीं हैं वहाँ पे जहाँ रहते हैं, मतलब आते हैं तो उतना ना भीड़ रहता है कि हम क्या फ़ोटो खिंचवाएं। ऐसे ही भाई हैं तो ज़रूरी थोड़ा ना कि हम फ़ोटो खिंचवाएंगे तभी हम भाई कहलाएंगे।
नहीं, फोटो की बात नहीं कर रहे, मतलब other power star Pawan Singh ji से मतलब कभी उनके लाइव वाइव में, चाहे जहां उनका शूट वगैरह हो रहा है, तो उनके साथ आप बहुत कम दिखते हैं, काम में ज़्यादा व्यस्त व्यस्त रहते हैं, इसके कारण।
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन उतना मतलब नहीं जा पाते हैं, कैसे कि हम थोड़ा लेजी पर्सन है। <laughs>
अच्छा, आपका जो ये गाना आया था जो मार्केट में एक अलग ही बवाल मचा कर कर रख दिया एकदम, ये गाने से तो एकदम धमाल मचा दिया था, जिला आरा के लड़का बरांडोला, ये हो जाए दो लाइन।
बिल्कुल, काहे नहीं। आ, हम और नेहा राज का मतलब डुएट गाना था, संगीत म्यूजिक जंक्शन ऐसे कुछ नाम है, संगीत जंक्शन, उस चैनल से आया था गाना और दर्शक का बहुत सारा प्यार आशीर्वाद मिला। और आपको सुनाते हैं और अच्छा लगे तो कमेंट में बताइएगा। <laughs> कमेंट सारा हम पढ़ते हैं ऐसे। आ, लड़की का लाइन है पहले। आ, कि बॉयफ्रेंड बोला बनब का हमार, अरे कौना जिला घर ह लागेला रंगदार। कि बॉयफ्रेंड बोला बनब का हमार, कौना जिला घर ह लागेला रंगदार। कि सुन तनिक तोहरे नाम से बड़का बड़का कांड होला। आप सबका भाई बोलता है वहाँ पे कि असहिना लैकिन के डिमांड होला, जिला आरा के लइका ब्रांड होला। असहिना लैकिन के डिमांड होला, जिला आरा के लइका ब्रांड होला।
भैया इस गाने को बहुत सारे सिंगर उठा करके गाए हैं, जैसे khesari lal जी भी गाए हैं, टुनटुन यादव जी भी गाए हैं, लेकिन आपको ऐसा नहीं लगा कि यार मेरा गाना उठा करके गा रहे हैं तो उनके ऊपर कुछ उनको बोलना चाहिए कि भाई हमारा गाना उठा करके तुम क्यों गा दिए, उनके ऊपर कुछ लीगल एक्शन लेना चाहिए था?
नहीं नहीं, ऐसा कुछ इरादा नहीं है हमारा। गा रहे हैं, गाइए, एकदम चाप के गाइए। <laughs>
आपको तकलीफ नहीं हुआ जब आपका गाना उठा करके वो गाए तो? क्योंकि आ, उसके बावजूद भी आपके गा, आपका जो गाना है और उनका गाना है बहुत मतलब एकदम आपका एकदम अलग ही लेवल का है।
हाँ, मतलब अलग तो होगा ही ना,
एकदम आपके इस गाने के अंदर जो गायकी है, वाकई में मैं खुद भी आपका बहुत बड़ा फैन हूँ।
Thank you, thank you.
अब भैया इसके बाद कौन-कौन से प्रोजेक्ट आने वाले हैं, क्या बताना चाहेंगे दर्शकों से?
अभी उसके बाद मेरा गाना आया था ब्रांड कैसन, फिर से राजा जी कमाल लगेला। आपने बोला कि पवन भैया के साथ नहीं रहते हैं, उसमें पवन भैया का लाइन था एक कि Pawan Singh जैसन चलेला तू चाल, होला टका के जब, होला टका के जब झारेला तू बाल, राजा जी कमाल लागेला।
भैया आपका जो हल्का हल्का टोन है वो पावर स्टार Pawan Singh जी से मैच करता है, क्या राज है?
सब आप सबका प्यार है।
मतलब, अ, कभी ये पवन भैया ऐसा नहीं बोलते कि अरे तू तो हमरे लेखा गावेले?
कभी कभी बोलते हैं। <laughs> कभी कभी।
अच्छा, अभी पावर स्टार Pawan Singh जी का लॉलीपॉप आने वाला है, जो लॉलीपॉप ए वन आया था वो इंटरनेशनल सॉन्ग था, अभी उसका टू वर्जन आ रहा है, क्या लगता है ये, ये गाना कब तक हमारे ऑडियंस को देखने को मिलेगा, कुछ बताएंगे?
हम भी उसका इंतज़ार कर रहे हैं, <laughs> आने दीजिए, देखते हैं। <laughs> और क्या।
अच्छा, पावर स्टार Pawan Singh जी के साथ आप मूवी में कब तक दिखने वाले हैं? दर्शकों का बहुत ज़्यादा कमेंट रहता है कि satish singh जी को हमें एक मूवी में देखना है।
अब पहले तो अच्छा से सिंगिंग लाइन को मतलब नाम कर लें, उसके बाद जो होगा आप भगवान हैं, देख, देखते हैं क्या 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 होता
अच्छा, कैसे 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 भैया इसमें स्टार्ट किए थे आपकी, यार मैं भी, मुझे भी सिंगिंग करना है और मैं सिंगर ही बनना चाहता हूँ, क्योंकि आप एक्टिंग में बहुत कम ही दिखते हैं, ज़्यादातर सिंगिंग में ही आपको देखा जाता है।
है। हाँ, मतलब बहुत एक चाचा हैं हमारे, अ, विनोद सिंह नाम है उनका, अपने पापा के दोस्त हैं, हमारे चाचा हैं। वो ब- मतलब हमेशा बोलते थे, पापा जाते थे उनके पास तो कि कोई और, और अपने घर में देखिए देखिए, तो हम और ऋतिक भैया को मतलब पापा सेलेक्ट किए, बुलाए। चार चार भाई हैं, मतलब ऐसे तो हम लोग दस भाई हैं, लेकिन मतलब उस टाइम चार भाई थे हम लोग, मतलब चाचा के लड़के, छोटे वाले चाचा के लड़के और हम हम दो भाई। तो बुलाए, मतलब उसके बाद देखे तो हम लोग, हम दो आदमी सेलेक्ट हुए, उसके बाद जारी किए हम लोग।
भैया इसके बाद कौन-कौन से अपकमिंग प्रोजेक्ट आ रहे हैं हाल ही में?
अभी बहुत सारे गाने आने वाले हैं। अभी हाल ही में अभी दो चार दिन हुआ इंग्लिश मीडियम आया था, अच्छा सॉन्ग है, आप सब सुनिए और प्यारा
चाहेंगे दो लाइन हो जाए।
<clears throat> लाइन हम्म, कि अरे सीधा मन से मन बाकी समझावे पड़ी गारी से गारी से, तू इंग्लिश मीडियम पढ़ल हऊ हम पढ़ल हई सरकारी से, तू इंग्लिश मीडियम पढ़ल हऊ हम पढ़ल हई सरकारी से।
भैया एक लाइव में khesari lal जी बोले थे कि आपके घर में भी तो दो सी-, ए, दो है आपके भाई, उनको भी सिंगर बनाइए, तो उस पर क्या कहना चाहेंगे? और उसके बावजूद वो खुद आप ही का गाना उठा करके गा दिए।
सिंगर बनाइए क्या, हम सिंगर हैं ही, हमसे अच्छा गाइएगा तो बताइए, और क्या बोलना है।
और ये बोलने से पहले तो उनको ये कहना चाहिए कि आप ही का गाना जब उठा करके गाए तो उनको थोड़ा ये तो समझना चाहिए कि हाँ।
नहीं, वो उनके राइटर को पता नहीं था ना कि मेरा गाना है। <laughs>
अच्छा, इस पे बहुत सारे टिप्पणी भी हुई थी, इस पे बहुत सारे लाइव आकर के लोग बोल रहे थे कि ये गाना पहले टुनटुन के ह, कि पहले वो गाए थे, ये हुआ था, तो मतलब क्या इसका सच्चाई है?
जिनको संगीत का मतलब नहीं पता वो वही बोल सकते हैं कि ये उनका गाना है चाहे दूसरे कोई का गाना है। क्या है?
भैया स्टेज पे पावर स्टार pawan singh जी बोले थे कि तनी बॉडी वॉडी बनावा फिर हमनी के सब भाई आइल जाई मूवी में एक के साथ, तो उस पर कितना काम हो रहा है?
हाँ, वही तो वही तो कर रहे हैं। पहले मतलब सिंगर सिंगर तो बन बन जाए, मतलब थोड़ा लेवल ऊंचा तो कर ले पहले, उसके बाद ना एक्टर बनेंगे।
भैया अभी भोजपुरी में एक ये भी चल रहा है नंबर वन को लेकर के, बहुत सारे लोग कहते हैं कि khesari lal नंबर वन है, बहुत सारे ऐसे कहते हैं कि पवन जी नंबर वन है। जो अक्षरा सिंह जी पहले स्टेज पे ये कहती थी कि मैं आज अगर गा रही हूँ तो pawan singh जी के बदौलत गा रही हूँ, वो कह देती है न्यूज़ एटीन पे कि मैं ए, khesari lal के बाद तो कोई सिंगर है ही नहीं, तो उनका सरासर इशारा जो है पवन जी को इग्नोर करना ही था।
वो उससे क्या मतलब pawan singh का लेवल घट जाएगा? घटेगा नहीं ना, वो तो पब्लिक जानती है कौन अच्छा है। उसके बाद कितना लोग बोल दिए कि ये वो वो तो वो लेवल बताता है मतलब कौन क्या है।
भैया एक टेटू गर्ल है सो, सोमिया पोखरेल, नेपाल से आती है, बोलती कि मैं pawan singh को नहीं जानती, क्या कहना चाहेंगे इस पे?
इस पे क्या कहना चाहेंगे, छोटी छोटी बातों पे क्या हम बोले। <laughs>
क्या ऐसा लगता है सही में वो नहीं जानती होगी नेपाल में?
जानने को
जिनका गाना इंटरनेशनल है, दुबई में बसता है, वो नेपाल की लड़की बोलती है कि मैं नहीं जानती, क्या सही ऐसा हो सकता है?
अब pawan singh को कौन नहीं जानता है, छुपा है किसी से? किसी को बोलने से तो मैं भी बोल सकता हूँ किसी को नहीं जानता हूँ, तो वो होगा नहीं ना।
अच्छा, आप इतने अच्छे गाते हैं, हम जानना चाहेंगे, हमारे ऑडियंस भी जानना चाहेंगे कि आपके गुरु कौन हैं?
आ, मेरे गुरु मेरे पापा हैं, वही हमको सिखाए हैं, वही हम तीनों भाई को सिखाए हैं, हमको नहीं, तीनों भाई को सिखाए हैं।
अच्छा, हाँ हाँ, वैसे पावर स्टार pawan singh जी के साथ उनको कितनी बार देखा गया है? अभी हाल ही में कोर्ट वाला जो मामला हुआ था उसमें भी हमने देखा था, वो pawan singh जी के हमेशा साथ में ही रहते हैं ज़्यादातर जब भी वो यहाँ आते हैं।
नहीं, यहाँ आते हैं तो साथ में रहते हैं। अब गुरु हैं, चाचा हैं तो साथ में नहीं रहेंगे तो कहाँ रहेंगे।
अच्छा, चलते चलते अपने ऑडियंस से क्या कहना चाहेंगे?
बस अपने भाई पे एकदम आशीर्वाद दीजिए, गाना को सुनिए। जितना चाहिए उतना व्यू नहीं आ रहा है, लेकिन कोई बात नहीं, हम अच्छा गाना गाना छोड़ेंगे नहीं। लोग तो बहुत कुछ गा रहे हैं, अश्लील अश्लील बहुत लोग गा रहे हैं, किसको किसको नाम धरा जाए, लेकिन हम रुकेंगे नहीं। कहाँ से कि हम अच्छा गाते हैं तो अच्छा ही गाएंगे, रुकने वाले नहीं।
भैया एक मेरा लास्ट क्वेश्चन रहेगा आपसे अश्लीलता को लेकर के, जहां हमारे बड़े बड़े जो सिंगर हैं, हमारे पावर स्टार पवन जी हो गए, रितेश पांडे जी हो गए और गुंजन सिंह जी हो गए, khesari lal जी हो गए, ये लोग चाहते हैं कि हमारे भोजपुरी का ग्राफ ऊपर जाए। इसी में बहुत सारे सिंगर हैं जो अलर बलर कुछ भी गा दे रहे हैं अश्लीलता को लेकर के। जब हम लोग पब्लिक इसमें जाते हैं गार्डन वगैरह में भोजपुरी की बात कर, भोजपुरी की बात करने के लिए गाने के माध्यम से, तो बहुत सारे लोग इस पर बात भी नहीं करना चाहते हैं। लेकिन आपका कभी अश्लीलता वगैरह इस टाइप का गाना नहीं आता है, आप हमेशा साफ सुथरा गाना गाते हैं, तो आप अश्लीलता पर क्या कहना चाहेंगे?
साफ़ सुथरा गाते हैं इसीलिए तो कोई सुनने वाला नहीं है। <laughs> लेकिन हम बोल वही बोले कि रुकने वाले हैं नहीं, हम अच्छा गाना गाते ही रहेंगे और एक ना एक दिन ज़रूर सब लोग सुनेंगे, ये कोई रोक नहीं सकता है।
तो दोस्तों मैं आप लोग को एक बात कहना चाहूँगा कि जो लोग साफ सुथरा गाते हैं और उनके गाने आप लोग नहीं सुनते हैं, उनके गाने पे व्यूज नहीं आते हैं, तो उनको मजबूरन अश्लील गाना गाना पड़ता है। तो मैं आपसे यही
ये नहीं है कि मजबूरन गाना पड़ता है, जिसको गाना है वो गाएगा ही।
नहीं, आपकी बात नहीं, अदर की बात कर रहा हूँ, अदर भी बहुत सारे सिंगर,
अदर जो अदर को अदर लोग भी बात कर रहे हैं हम, जिसको गाना है वो गाएगा ही, वो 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 व्यू जाए ना जाए उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है उसे।
लेकिन जो अश्लील गाते हैं उनको मैं ये कहना चाहूँगा, क्या वो अश्लील वो गाने को अपने घर में वो माँ बहन के साथ बजा करके सुन सकते हैं?
नहीं, खुद नहीं सुन सकते हैं।
वो खुद नहीं सुनते हैं लेकिन दूसरे को सुनाते हैं।
वो है वो है।
चलते चलते लास्ट टाइम पे
बोले तो कि पब्लिक का प्यार ऐसे ही आप, भाई पे बना रहे और बहुत अच्छे अच्छे गाने आएंगे, आप सब सुनिएगा, एकदम भाई पे गर्दा उड़ाइए और आगे पहुंचाइए।
थैंक यू भैया इतना समय देने के लिए।
आप सबका भी थैंक यू है, आप यहाँ पे आए और इंटरव्यू किए। <laughs> बहुत अच्छा लगा।
दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। चलिए मिलते हैं फिर किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।